बुले सी लक्ष मिनाराण भगवान की जै कृष्णायवा सुदेवाय हरए परमात्मने प्रण तकले सनासाय गुविंदा ये नमूना महा आप सभी भक्तों को संकट मोचन मंदिर सिधार्थ एटेंशन पोकिट सी बी के मद्द में है सभी कालाउनी वासी एउन भक्तों को होली की मंदिर की ओर से हादिक सुब कामना है आए बिसे आता है कि होली क्यों मनाई जाती है होली है क्या की कहते हैं कि ये कस्यप के पुत्र थे हिरन कस्यप उनकी बहन का नाम था होली का जब हिरन कस्यप अपने पुत्र पहलाद जो पहलाद भगवान नारायन के परमभक्त थे वैश्णों थे ग्यानी थे तो नारायन की भक्ति में लीन थे तो उनके पिता कोई अच्छा नहीं लगा और अनेक प्रेत्न किये कि पहलाज जी का हम किस प्रकार बध करें लेकिन धर्मों रक्षती रक्षता जिसकी धर्म रक्षा करता है जो धर्म की रक्षा करता है धर्म उसकी रक्षा करता पहलाज जी धर्म के प्रत उनकी विसेश आस्ता है इसलिए पहलाज जी का कुछ भी नहीं हो पाता जापर कृपा राम की होई तापर कृपा करही सब कोई भागवत में आया है कि यस्यप प्रसंदो भगवाने गुन मैत्रया दिभीर हरी तस्मै नमं प्रत्वी लोग के प्राणी चाहे जितना भी कष्ट देना चाहे लेकिन जिसका रक्षक भगवान है उसका बाल बांका भी नहीं होता इसी प्रकार जब पहलाज जी हर बार बच गए सापों से डस्वाया परवत से गिरबाया बिस दिया लेकिन उनको कुछ भी नहीं हुआ प्रक्यों की ओ भगवन नाम का सहरा लिये की तब होलिका उनकी बहन भुवा जी आई पहलाज जी की हिरन्य कस्यत की बहन बोली भईया आप चंता मत करो मुझे ब्रम्हा जी के द्वारा प्रदान है सीतल छाया बरदान में प्राप्त हुई सीतल चादर मैं उसको लेकर उड़ करके बैठ जाओंगी आप मेरे चारों तरफ अगनी लगा देना पहलाज जी भस्म हो जाएंगे मैं बच जाओंगी और आपका कार्ष हो जाएगा हिरन्य कस्यप ने तुरंत आदेश दिया और वहाँ पर लकडियों का धेन लगाया एक चिता जैसी मनाई उसमें होलिका अपने भतीजे पहलाज को लेकर के बैठ गई जैसे ही उसमें अगनी लगी तो वह सीतल चाया वाइव देव के प्रभाव से और पहलाजी के सिर पर आ प्रदासरम कहते हैं जो भगवाल का नाम संकीरतन करता है भगवाल के नाम के आधीन रहता है भगवाल उस अपने भर्त की स्वेम रक्षा करते हैं और होलिका जनले लगी अब तो होलिका जोर-जोर से चिला रही थी कि है ब्रह्मदेव आपने मेरे साथ सही नहीं किया मैं चल रही हूं तब उधर से आकास वानी हुई कि जो कोई सकती प्रदान होती है बर्दान मिलता है और सुर्वकारियों के लिए असुर्वकारियों के लिए नहीं उसका सदीपियोग कीजिए दूर्पियोग कभी नहीं करना चाहिए और होलिका जनले के बाद पहला जी उसमे याद रहे कि होलिका धान क्यों हुआ था भर्त को कोई भी कष्ट देता है उसका बिनास होता है और भर्त की रक्षा होती है इसलिए इससे हमें ये भी ज्ञान मिलता है कि हम प्रभू नाम के आशित रहे अजब होलिका धान हो गया पहलाज जी बच गये तो दूसरे दिन सभी ने मिल करके उत्सो मनाया और ये अभीर गुलाल लगा करके एक दूसरे का धन्नवाद दिये स्वागत किये और भगवान के आशित सभी लोग हो गये द्रण विश्वात हो गया परमात्मा पर कि परमात्मा की भक्ति से अगनी से भी मनुस्य से बच सकता है इसलिए परस पर एक दूसरे का मिलन भी होलिका दान के दोती दिवस होता है जिसमें अभीर गुलाल लगा करके एक दूसरे से गले मिलते हैं बैर भाव को मिटाते हैं प्रेम का आश्रे लेते हैं इस तरह से हम होलिका दान मनाते हैं कि हमारे घर में भी कोई आश्री सक्त का प्रवेश ना हो प्रतिवस अगर है ते इसी में आकर के भस्म हो जाए